पिर ये बद्धारती हों, आप सभी का मेरे यूटूब चैनल Lotus Study Point में हार्दिक स्वागत है आप सभी को पताई होगा कि 16 फर्वरी से UP Board की प्रेक्षाएं आयुत की गई हैं इस वीडियो में हम कक्षा 12 की जो फिजित्स है जो आने वाली प्रेक्षा में पहुत ही important होने वाले हैं, अगर आपने इन questions को तयार कर लिया, तो आप मान के चलिए, लगबक 70 में से 70 number यहापर लाने के chance पूरे बढ़ जाएंगे, इस वीडियो मैंने सभी questions को chapter Y select किया है यानि कौन से questions important हैं, उन सब को मैंने आपर इसमें रखा है, और इन questions को सुरू करने से पहले, मैं अपने मार्सीट दिखाऊंगा, कि मैंने किस प्रिकासर रणनीती बना कर number लिये थे, तो अभी आप ये जो मेरी देख रहे हैं, ये 12 class की मार्सीट है, जब मैंने 2016 में पास किया था, तब कि मैं देखाऊंगा, आपको यहाँ पर, उस समय कोर्स भी काफी था, यहाँ पर देखी ये सब्जेट देगी physics, और मैंने दो पेपर हुआ करते थे, 35 परसन नमर के, फस्ट पेपर मैंने कितने प्राप किये थे, 35 मिशे 33, और दूसरे वाले कितने गे थे, 32, तो मेरे कुल मिला कि 70 मिशे कितने आये थे, 65 नमर आये थे, वह प्लाल 29 नमर प्रेटिकल गे थे, तब मैं मिला कितने हुए थे, 490 मिशे नमर हुए थे, physics में, तो मैंने इसी रंड़ी से पढ़ाई की थी कि जितने भी महतूर जो पिरसन होंगे, हम उनको तयार तो जरूर करेंगे, तो आप यहाँ पर सबूत दे सकते हैं, तो चलिए अब उस वीडियो को हम शुरू करेंगे, तो चलिए इस वाली वीडियो को अब शुरू करते हैं, और इसमें हमने चैप्टर वाइज बहुत सारे इंपोर्टेंट कोसंस रखें, इनी कोसंस को आपको तयार करना है, और मानके चलिए कि आप लगबग 65 नमबर तो लाने के पूरे पूरे आपके चांस रहेंगे, और जस इसके बाद जो इंपोर्टेंट से नुमेरिकल हैं, उन पर एक वीड था धालिका, यह पूरी एक ही उनिट है, और पूरी एक उनिट से कितने कोसंस आएंगे लगबार 8 अंकिते यहां पर कोसंस पूछे जाएंगे, तो चलिए, सबसे पहले हम इसमें का तयार करना है, कूलाम का यह उनक्तर करना है, तयार और इसमें बैदूधर क्या होता है, और इसके बाद इसके बाद विद्दो दुधरप के कारण अक्ष पिर्म टियार और हमें यह सूत्र स्थे करना है कि और इस चैप्टर से बात करें तो हमें अननतलंबाई के समाहरूप से आप रिषाट सीध्य तार की सहता से एक समान आविसल संतल चाधर के निकड विद्दु छेतर की तिब्रता के बेंज़क यह हमें तयार करना है यह दोनों गौस के नियम के अनुप्रियोग हैं और अगर हम दूसरे चेप्टर की बात करें इस तर विद्दु विववव तदर धारिता की तो इस चेप्टर से हमें विद्दु विवव की परिवासा सूत्रों मात्र तयार करना है संदरत्र की धारिता परिवासा और सूत्रों मात्र करना है ब्रह्म विवव प्रबरता की परिवासा यह कुछ सौट कोसंस है और इसके बाद हमें तयार करना है इसमें बिद्धुद आबेस के कारण बिद्धु आबेस पर बिद्धु विवब कर विवब और बिद्धु दुधु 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 के कारण किसी बिद्धु दुधु दुधु के कारण किसी बिद्धु दुधु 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 अब अगर हम तीसरे चेप्टर की बात करें बिद्दुध धारा की अब हमें अगले चेप्टर में बिद्दुध धारा पर हमें के तजार करना है यह पूरी साथ अंकिकी आने वाली तो यह कुछ मात्र집 औ और सेल के बिद्दुध अदार पर ओमक निहीं करते अबहर के इंपोरेंट विद्दुध परिपत क के लिए क्रिशाओ के नहिए अगर इस चैप्टरकी बारी मातर करना करना है इसके बाद चुमबक की लिए थरुप डुदरप की परिवासा सूत्र मात्रख के लिए उत्पन्चप ये वर्योंस सभी नियम चAKन के नियम्कान अब बावश्रवट के नियम की हनुप्रयोग यिनि इसका साथ अकछफर चुम्बग ये छेत्रका वियन्जक और इसमें एक और == यह बायो सेवर्ट के नियम की साथा से कुंडली के अक्षपर चुंबा की छेत्र का वियंजग और हमें इसमें एंपिर के परिपतिय नियम से तयार करना है इसको उप्योग करके एक अनत लंबाई की सीधी दारवी चालक के काणुपर चुंबा की छेत्र के तिब्रतका सुत म करना है दो समानतर दारवी चालकों के बीच लगने वाले बलका सूत्र कने में करना है एक अपन एल मुनाट अपन टू पाई इंटू आइवन आइटू अपन आर यह वाला हमें इसमें तयार करना है और हमें इस चैप्टर से एक समान तरजी चुंबा की छेत्र में धारवे कुंड़ी पर आरप बलके लिए सूत कने में करना है ताउ पराबर आइन आइए भी और गल्वनो मीटर तता बोल्ड गल्वनो मीटर का बोल्ड मीटर में रुपा अंतर्ण इस चैप्टर से ब इतने ही कोसन तयार करना है अगर हम चुंबा के परिवासा सूत्र मात्रक भवरदाराय और स्वप्रेण गडाम परिवासा सूत्र मात्रक तता बिमा और फराडे के विद्द्डचुंबा की प्रिवनो संबंदी नियम धारावाही परिवासा के कारण सूत्र का तता बितर करना है और अगर हम प्रतरती धारा की बात करें तो इस चैप्टर से में प्रत्यवर्धि धारा के बर्गमाद Muglman यcieżी happens IRMS मान के बिंज़र प्राद करना है सरचना और कारवधी का बढ़न करना है प्रत्यवर्धि धारा जनेत्य सिद्धाम्त कारेपर्णाली के चित्र बनाना है और एक बात और इस चैट्र के जो numerical होंगे वो बहुत ही important होगो को इस chapter से numerical अधिकतर पूछे जाएंगे वो numerical की वीडियो इसके बाद बनाते हैं कौन-कौन से question से पूछे जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद और उस वीडियो को देखने के बाद आप पूरे सत्तर की सत्तर नंबर लाने की पूरे चांस बन जाएंगे आपके देखना एक भी question आपका एक्जाम में नहीं छोटेगा तो अगर हम आठवी चेप्टर की बाद करें तो आठवी चेप्टर में चार अंकर का आएगा इसमें बिद्दुचुम्ब की तरंगे तो इसमें का गरना है बिद्दुचुम्ब की तरंगों की परिवासा तता चार विस्यस्ता है लगाने और इसमें बिद्दुचुम्ब की स्पेक्टरम और माक्सिबेल की विद्धुचुम्ब की तरम सिद्धान्त की विश्यस्ता ये तीन कोसंस इसके लावे से ज़्यादा नहीं करना है और हम अब हमारे हैं से खंड़ खास टाड़ हो जाता है क्योंकि दूसरी बुक की बात की जा रही है बट पेपर तो एक दोनों का यह कि आएग परिजम के पदार बिचलन कोल बरग बिशमर चंता नेतर की समझन चंता यह कुछ सर्ड कोसंस पतेर करना है अब तल लेंस के प्रतम फोकस दो थी फोकस की परिवासा और हम इसमें लोंग कोसंस की बात करें गोली प्रिष्ट पर प्रिकास के अबवर्तन का सूत इसकी सहता स पतले लेंस की focus दूरी के लिए ये सूत्र में सद्ध्र करना है अब अब तल गोडी प्रिष्ट के अफवर्तन का सूत्र करने में करना है अगर हम अगले chapter की बात करें तरंग प्रिकास की तो इसे हमें कला संबद सुरोतों की परिवासा तैयर करना है सिद्धान के चल्किन्य निएकुतॉ इसके बाद हमें प्रिकास का बिवर्तन एकल ज़री से प्रिकास के बिवर्तन के कारण प्रिकास का प्रारूप की व्यक्ता करना है और अगर हम ग्यार में चैक्टर की बात करना है इस समय क्या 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 करना है इस स प्रिकास बिद्धु समझे करना है और इस चैप्टर के नुमेरिकल भी है बहुत ही इंपोटेंट है क्योंकि इस चैप्टर से इक नुमेरिकल पुछ जाएंगे इसके बाद अगर हम बार में चैप्टर की बात करें परमाडू यह नहीं आइटम तो इसमें दो चैप्टर है बारा और तेरा और दोनों आठांगे के आने है तो कुछ सॉट कोशन समय करना है हाड़ोजन परमाडू की आननूर्जा और आनन भूपव की परिवासा रिडवर् निकालनी है और सबस्यादा जो इंपरिटेंट चैप्टर का वो है हाड़ोजन परमाडू के लिए उर्जा इस्तर आरेक इस्पेक्ट्र में रिखाओं की लायमन बामर और पाशन सिनोर्य की विद्पत्ति करनी है अब हम नुक्रियस की बात करें नाविक वाले चैप्टर और इस पार्ट से भी जो बहुत ज़्यादा इंपर्टेंट है इस पार्ट में द्रिब्मान छती नाविकी संल्यन और नाविकी विखंडन पर आधारत प्रिशन महत उन है यानि निमेरिकल बहुत ही इंपर्टेंट है इस चैप्टर गे अब हमारा इस अध्या का लास्ट इसमें अर्धचालिक ट्रोन की पदार्ट एक्तिया तो सरल परिपद यह प्रोल आठ एंकी की आने तो इसमें में का तैयर करना इसमें बरजित और अंत्राल एनरजी बेंड का अप्छे परस्ट डिप्लिशन लियर प्याइन परिकार के सेमिकन्डर्ट तियार करने हैं और ह इसमें ऊर्जाबेंड उर्जाबेंड के आधार पर चालक यह जालक अर्ध चालक और अचालक में अंतर निकाला है और सबसें इंप्वोटेंड पी एंसमी डायोड के लिए अग्रद शिक एनि फॉर्ट गयोड वाइस तदा पश्ट वइस अवस्ता में आरे और और तेहर करना है और विविन प्रिकार के फिन संदी डाट तेहर करना है इस फोटो एलेक्टिव फोटो डायोड हो गया या प्रिकास अच्छाज़ग डायोड जो एलीडी होती है और सौर सेर और अपी पी एन पी टांजिटी की सरचना कारवधी तता प्रतीक और उबनेश्ट उ प्रिवर्दक के रूम में कैसे इसको मिस्तमाल कर सकते हैं और विवन प्रिकार के जितने भी लॉजिक गेड़ है उनके प्रतीक उनकी बिलियून बेंजग तता साड़ेक्यों भी हमें इसमें त्यार करना है तो यह हमारे लॉंग और सौर्ट को संस हो गए और इनी से हमारे बिकल्प बन जाएंगे और इसके बाद हम क्या करेंगे इसके बाद हम पूरी नुमेरिकली की स्रिंकला बनाएंगे सभी चैप्टर बाइज और उस नुमेरिकली स्रिंकला को देखने के बाद और इसको देखने के बाद आपके पूरा जो फिजिक का पेपर है वो लगबग लोटुस स्टड़ी पॉइंट को सर्च करना पड़ेगा और बहां से इन कोसें स्केंड पीडियाफ राफ कर सकते हैं अगर आप निकोस्ट को तैयार कर लेते हैं तो आप खुद ही देखेंगे कि बिल्कुल ही पूरा इसी कोस्ट इसके आधार पर ही आने वाला है तो अगली क्लास में हम जल्ली ही मिलने वाले हैं एक्जामपल्स के साथ तब तक इन कुशन्स को अच्छे से तैयर कर लेजिए